सभी का स्वागत है और आज हम लोग फिर से एनसीईआरटी की सीरीज में एक महत्वपूर्ण अध्याय पढ़ने जा रहे हैं। एनसीईआरटी कक्षा आठ की हमारा अतीत, जहां पर अध्याय छः में देसी जनता को सभ्य बनाना, राष्ट्र को शिक्षित करना, ये एक महत्वपूर्ण टॉपिक है, छोटा टॉपिक है यूँ कह सकते हैं हम। यहाँ पर हम अंग्रेज, भाषाविद और प्राच्यवाद की परंपरा, जिसमें कोलब्रुक, जो हेनरी थॉमस कोलब्रुक थे उनके बारे में, मदरसा, पूरब की जघन्य गलतियाँ, लॉर्ड मैकाले को, मतलब छोटी छोटी टॉपिकों को पढ़ेंगे। और राष्ट्रीय शिक्षा की कार्यसूची क्या थी, विलियम एडम की रिपोर्ट और टैगोर जी का जो शांति निकेतन था, महात्मा गांधी जी का जो शिक्षा के प्रति क्या वक्तव्य था। तो एक छोटा सा चैप्टर है, इस चैप्टर के अंत तक बनी रहेगा। निःशुल्क क्लास है आप सभी के लिए मेरे द्वारा देश हित में, राष्ट्र हित में। और ये आधुनिक भारत के इतिहास होती है कक्षा आठ की हमारा अतीत पार्ट थ्री, जो कक्षा आठ के लिए होती है और जिसका लेसन हम लोग अच्छा पढ़ने जा रहे हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप जानते हैं कि नौकरी तक का जो सफ़र है आपके एनसीईआरटी से होकर गुजरता है, इसलिए एनसीईआरटी को हम लोग को पढ़ते हुए चलना होगा। अंग्रेज ने देसी समाज के सभ्य बनाना है। अंग्रेजों का मन कहना था कि देसी समाज को सभ्य बनाना है और उनके रीति रिवाज और मूल्य मान्यताओं को बदलना है और भारतीयों को शिक्षित, सभ्य और अच्छी प्रजा बनाने का लक्ष्य था। भाषाविद एक ऐसा व्यक्ति जो कई भाषाओं को जानकर और विद्यार्थी होता है, ठीक, जो कई जान कई भाषाओं को जानकार होता है उसे भाषाविद कहा जाता है। प्राच्यवादी एशिया की भाषा और संस्कृति का गहन ज्ञान रखने वाला। प्राच्यवादी माने एशिया की भाषा और संस्कृति, कल्चर का ज्ञान रखने वाला जो व्यक्ति होता है, लोग होते हैं, उन्हें प्राच्यवादी कहा जाता है। अंग्रेजी अंग्रेज शिक्षा को किस तरह से देखते थे, जो अंग्रेज थे वो शिक्षा को किस तरह से देखते थे, आज के सेशन में हम लोग वही पढ़ने जा रहे हैं। इसमें सबसे पहला जो टॉपिक आएगा, प्राच्यवाद की परंपरा। क्या होगा? प्राच्यवाद की परंपरा। ये देखते हैं हम लोग प्राच्यवाद की परंपरा। सन सत्रह सौ तिरासी में विलियम जोन्स नामक एक सज्जन कलकत्ता आए। इन्हें उन्हें ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा स्थापित किए गए सुप्रीम कोर्ट में जूनियर जज के पद पर तैनात किया गया था। कानून का माहिर होने के साथ साथ जोन्स एक भाषाविद भी थे। उन्होंने ऑक्सफोर्ड में ग्रीक और लैटिन का अध्ययन किया था। वे फ्रेंच और अंग्रेजी जानते थे और अपने एक दोस्त से अरबी सीखने के अलावा फारसी भी सीख चुके थे। इसके अलावा संस्कृत, कानून, दर्शन, धर्म, राजनीति, नैतिकता, अंगणित, चिकित्सा विज्ञान, विज्ञान, प्राचीन और भारतीय पुस्तकों का अध्ययन उन्होंने शुरू कर दिया। किसने? विलियम जोन्स ने। ठीक है, तो जब अध्ययन करेंगे तो हमारी संस्कृति को जानेंगे, हमारी सभ्यताओं को जानेंगे। अगला है हेनरी थॉमस कोलब्रुक। जी हाँ, वह संस्कृत तथा हिंदुत्व के प्राचीन धार्मिक ग्रंथों के विद्वान थे। हेनरी थॉमस कोलब्रुक, नैथनियन और जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल का गठन किया। एशियाटिक रिसर्च नामक शोध पत्रिका का प्रकाशन शुरू किया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपके परीक्षाओं में कई बार सवाल पूछे जा चुके हैं और पूछे जा सकते भी हैं।
ठीक है, ये हैं आपके हेनरी थॉमस कोलब्रुक। अगला है मदरसा। सीखने के स्थान को अरबी भाषा में मदरसा कहा जाता है। यह किसी भी तरह का स्कूल या कॉलेज या कोई और संस्था हो सकता है। सत्रह सौ इक्यासी में अरबी फारसी इस्लामिक कानून के अध्ययन को बढ़ावा देने के लिए कलकत्ता में एक मदरसा खोला गया। सत्रह सौ इक्यानवे में बनारस में हिंदू कॉलेज की स्थापना की गई ताकि वहाँ प्राचीन संस्कृत ग्रंथों शिक्षा दी जा सके और देश का शासन चलाने में मदद भी मिल सके। तो सत्रह सौ इक्यासी में अरबी फारसी इस्लामिक कानून के अध्ययन को बढ़ावा देने के लिए कलकत्ता में एक मदरसा खोला गया। सत्रह सौ इक्यानवे में बनारस में हिंदू कॉलेज की स्थापना की गई ताकि वहाँ प्राचीन संस्कृत ग्रंथों की शिक्षा दी जा सके और देश के शासन प्रशासन को चलाने में काफ़ी मदद मिले। मुंशी, ऐसे व्यक्ति जो फारसी पढ़ना और लिखना जानते हो उन्हें मुंशी कहते हैं। पूरब की जघन्य गलतियाँ क्या थी? उन्नीसवीं सदी की शुरुआत होते ही सारे अंग्रेज अफसर शिक्षा के प्राच्यवादी दृष्टिकोण की आलोचना करने लगे थे। उनका कहना था कि पूर्वी समाजों का ज्ञान त्रुटियों से भरा हुआ है और अवैज्ञानिक। उनके मुताबिक पूर्वी साहित्य अगंभीर सतही था। इसलिए उन्होंने दलील दी कि अंग्रेजों को अरबी और संस्कृत भाषा व साहित्य के अध्ययन को बढ़ावा देने पर इतना खर्चा करना चाहिए। भारतीयों को पूर्वी समाजों के काव्य और धार्मिक साहित्य के बजाय ये पढ़ाना जाना चाहिए कि पश्चिम ने किस तरह की वैज्ञानिक और तकनीकी सफलताएं हासिल की हैं। तो कहीं ना कहीं उनका ये मानना था कि पश्चिम की सभ्यताओं को पढ़िए, पश्चिम के साहित्य को पढ़िए, पश्चिम की रचनाओं को पढ़िए, क्योंकि जो पूर्व की रचनाएं हैं, जो यूँ कहा जाए एशिया की रचनाएं हैं, एशियाई देशों की रचनाएं हैं, साहित्य हैं, उनमें तमाम त्रुटियां हैं, वो अवैज्ञानिक हैं, अतार्किक हैं। इसके लिए खासकर अरबी और संस्कृत साहित्य के अध्ययन को बढ़ावा देने पर इतना खर्च नहीं करना चाहिए। ठीक है, तो ये अंग्रेजों का मानना था। अब लॉर्ड मैकाले, अठारह सौ पैंतीस में अंग्रेजों की शिक्षा अधिनियम पारित किया गया। अंग्रेजी पढ़ाना लोगों को सभ्य बनाने, उनके रुचियों, मूल्यों और संस्कृति को बदलने का रास्ता हो सकता था। कलकत्ता का मदरसे और बनारस संस्कृत कॉलेज जैसे प्राच्यवादी संस्थाओं को प्रोत्साहन न दिया जाए। मतलब उनका मानना था कि भाई अंग्रेजी को बढ़ावा दिया जाए पढ़ने के लिए, न कि मदरसे और संस्कृत कॉलेजों को। ठीक है, तो लॉर्ड मैकाले को हम लोग एक जब विषय के रूप में, स्वतंत्र विषय के रूप में इतिहास को पढ़ेंगे, वैकल्पिक विषय के रूप में, सामान्य अध्ययन के रूप में, तब वहाँ पढ़ेंगे, क्योंकि एनसीईआरटी सीरीज में उतना ही पढ़ेंगे जहाँ एनसीईआरटी का नोट्स है आपके लिए, क्योंकि ये इतिहास का पूरा नोट्स है। अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि अठारह सौ चौवन में ईस्ट इंडिया कंपनी ने लंदन में स्थित कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ने भारतीय गवर्नर जनरल को शिक्षा के विषय में एक नोट भेजा। कंपनी के नियंत्रक मंडल के अध्यक्ष चार्ल्स वुड के नाम से, चार्ल्स वुड के नाम से जारी किए गए संदेश को वुड का नीति पत्र या वुड डिस्पैच के नाम से जाना जाता है। ये परीक्षा में कई बार सवाल पूछा जा चुका है और पूछा जा सकता है। ये व्यवसाय के लिए शिक्षा है। प्राच्यवादी ज्ञान के स्थान पर यूरोपीय शिक्षा को अपनाने से व्यवहारिक आर्थिक क्षेत्र में लाभ प्राप्त होने लगे। उनके मुताबिक यूरोपीय शिक्षा के माध्यम से भारतीयों को व्यापार और वाणिज्य के विस्तार से होने वाले लाभों को समझने और देश के संसाधनों के विकास का महत्व समझने में मदद मिलेगी और यूरोपीय जीवन शैली से उनकी रुचियों और आकांक्षाओं में बदलाव आएगा। अठारह सौ चौवन में नीति पत्र के बाद अंग्रेजों ने कई अहम कदम उठाए। सरकारी शिक्षा विभागों का गठन किया ताकि शिक्षा संबंधित सभी मामलों पर सरकार का नियंत्रण स्थापित किया जा सके। स्कूली शिक्षा प्रणाली में परिवर्तन के भी प्रयास किए गए। तो अठारह चौवन के नीति पत्र के बाद अंग्रेजों ने कई अहम कदम उठाए। सरकारी शिक्षा विभागों का गठन किया ताकि शिक्षा संबंधित सभी मामलों पर सरकार का नियंत्रण स्थापित किया जा सके। स्कूली शिक्षा प्रणाली में परिवर्तन के प्रयास भी किए जाएं। स्थानीय पाठशालाओं का क्या हुआ? यहाँ पर है कि स्थानीय पाठशालाओं का क्या हुआ, विलियम एडम की रिपोर्ट। 1830 के दशक में स्कॉटलैंड से आए ईसाई प्रचारक विलियम एडम ने बंगाल और बिहार के जिलों के दौरा किया। कंपनी ने उन्हें डेढ़ी स्कूलों में शिक्षा की प्रगति, उन्होंने स्कूलों में शिक्षा की प्रगति पर रिपोर्ट तैयार करने का जिम्मा सौंपा था। एडम ने पाया कि बंगाल और बिहार में एक लाख से ज़्यादा पाठशालाएं हैं। उन्होंने सौ तीस दशक में स्कॉटलैंड से आए ईसाई प्रचारक विलियम एडम ने बंगाल और बिहार के जिलों का दौरा किया। कंपनी ने उन्हें डेढ़ी स्कूलों में शिक्षा की प्रगति का रिपोर्ट तैयार करने को सौंपा। एडम ने पाया कि बंगाल और बिहार में एक लाख से ज़्यादा पाठशालाएं हैं। नए दिनचर्या, नए नियम। उन्नीसवीं सदी के मध्य तक कंपनी का ध्यान मुख्य रूप से बसे उच्च शिक्षा पर था। अठारह सौ चौवन में कंपनी ने देसी शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाने का फैसला किया। कंपनी एक नई दिनचर्या, नए नियमों और नियमित निरीक्षणों के जरिए पाठशालाओं को और व्यवस्थित करना चाहती थी। ठीक है, तो फिर हम लोगों ने देखा कि उन्नीसवीं सदी तक मध्य कंपनी का ध्यान मुख्य रूप से बच्चे उस शिक्षा पर था और कंपनी ने देसी शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाने का भी फैसला लिया। कंपनी का एक नई दिनचर्या, एक नए नियम और नियमित निरीक्षणों के जरिए पाठशालाओं को और व्यवस्थित करना चाहती थी। ये हम लोगों ने ऊपर पहले ही सब पढ़ लिया था। अब राष्ट्रीय शिक्षा की जो कार्यसूची क्या थी, उन्नीसवीं सदी की शुरुआत से भारत के विभिन्न भागों बहुत सारे विचारक शिक्षा के व्यापक प्रसार की जरूरत पर जोर देने लगे थे। भारतीयों का मानना था कि पश्चिमी शिक्षा का आधुनिकीकरण कर सकती है। भारतीय पश्चिमी शिक्षा के विरुद्ध थे महात्मा गांधी, रविन्द्रनाथ टैगोर। माने भारतीय जो थे पश्चिमी शिक्षा के विरुद्ध थे, खासकर उसमें महात्मा गांधी और रविन्द्रनाथ टैगोर जी थे। आइए आगे देखते हैं हम लोग।
महात्मा गांधी जी का मानना था, अंग्रेजी शिक्षा से हमें गुलाम बना दिया, अंग्रेजी शिक्षा ने हमें गुलाम बना दिया है। अब अगर हम लोग यहाँ पे देखें औपनिवेशिक शिक्षा, महात्मा गांधी कहना था कि औपनिवेशिक शिक्षा ने भारतीयों के मस्तिष्क में हीनता का बोध पैदा कर दिया है। इसके प्रभाव में आकर यहाँ के लोग पश्चिमी सभ्यता को श्रेष्ठ मानने लगे हैं और अपनी संस्कृति के प्रति उनका गौरव भाव नष्ट हो गया है। महात्मा गांधी ने कहा, इस शिक्षा में विष भरा, मैंने अंग्रेजी शिक्षा में विष भरा है, यह पापपूर्ण है, इसने भारतीयों को दास बनाया है, इसने लोगों को प्रभाव डाला है। महात्मा गांधी एक ऐसी शिक्षा के पक्षधर थे जो भारतीयों के भीतर प्रतिष्ठा और स्वाभिमान का भाव पुनर्जीवित करे। जी हाँ, ये महात्मा गांधी जी का विचार था, इसके पक्षधर थे वो। महात्मा गांधी के दृढ़ मानता था कि शिक्षा केवल भारतीय भाषाओं में ही दी जानी चाहिए। उनके मुताबिक अंग्रेजी में दी जा रही शिक्षा भारतीयों को अपाहिज बना देती है और अपने सामाजिक परिवेश से काट दिया, उन्हें अपने ही भूमि पर अजनबी बना दिया। उन्हें क्या किया है, अपनी भूमि पर अजनबी बना दिया। गांधी जी का यह भी तर्क था कि शिक्षा से व्यक्ति का दिमाग और आत्मा विकसित होनी चाहिए। ठीक है, इसके बाद हम चलते हैं टैगोर जी के शांति निकेतन की तरफ। रविन्द्रनाथ टैगोर ने संस्था उन्नीस सौ एक में शुरू की। टैगोर जब बच्चे थे तो स्कूल जाने से बहुत चिढ़ते थे, वहाँ उनका दम घुटता था। उन्हें स्कूल का माहौल दमन करे लगता था, मानो स्कूल जेल हो, क्योंकि वहाँ बच्चे मनचाहा कभी नहीं कर पाते थे। जब दूसरे बच्चे शिक्षक को सुन रहे होते थे तो टैगोर का दिमाग कहीं और भटक रहा होता था। जब वे बड़े हुए तो उन्होंने एक ऐसा स्कूल खोलने के बारे में सोचा जहाँ बच्चे खुश रह सके, जहाँ वे मुक्त और रचनाशील हो, जहाँ वे अपने विचारों और आकांक्षाओं को समझ सके। तो टैगोर जी का जो एक ऐसा स्कूल था जो वो सोच रहे थे, जिसके लिए वो सपने सजो रहे थे, वो उनके सपनों से बढ़कर था, जहाँ बच्चे खुश रह सकें, जहाँ वे मुक्त और रचनाशील हो सकें, जहाँ अपने विचारों और आकांक्षाओं को समझ सकें। टैगोर जी बचपन के समय अपने आप सीखने का समय होना चाहिए। शिक्षा व्यवस्था के कड़े और बंधनकारी अनुशासन से मुक्त होना चाहिए। शिक्षक शिक्षक एक कल्पनाशील हो, बच्चे को समझते हो और उनके अंदर उत्सुकता जानने की चाह विकसित करने में मदद दे और रचनाशीलता हो। गांधी जी बालक के दिमाग और आत्मा का सर्वोच्च विकास शिक्षा से ही संभव है। साक्षरता न तो शिक्षा का अंत और न ही उसकी शुरुआत है, यह तो केवल एक साधन है। तो एनसीईआरटी कक्षा आठ की जो सीरीज थी यहाँ तक हम लोगों ने पढ़ लिया। लेसन छोटा था, समाप्त हो गया। अब इससे जुड़े हुए प्रश्नों को सॉल्व करेंगे और आप वीडियो को जहाँ भी देख रहे हैं वीडियो को शेयर करिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के रखिएगा। वीडियो को फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो और लाइक करिएगा। देखिए यहाँ पर आपके सामने William Jones, Rabindranath Tagore, Thomas Macaulay, Mahatma Gandhi, पाठशालाएं, अंग्रेजी शिक्षा को प्रोत्साहन, प्राचीन संस्कृतियों का सम्मान, गुरु, प्राकृतिक परिवेश में शिक्षा, अंग्रेजी शिक्षा की विरुद्ध। इसको क्या करना है? मिलान करना है। तो यहाँ पर रविन्द्रनाथ जो टैगोर जी थे वे प्राकृतिक परिवेश में शिक्षा के पक्षधर थे। अगर महात्मा गांधी की बात करें तो जो महात्मा गांधी जी अंग्रेजी शिक्षा के विरुद्ध थे। जो थॉमस मैकाले था वो गुरु। विलियम जोन्स, विलियम जोन्स जो थे इन्होंने प्राचीन संस्कृतियों का सम्मान। पाठशालाएं जो थी वो क्या कर रही थी अब ये, सॉरी, पाठशालाएं जो थी वो गुरु थी, पाठशालाएं में गुरु थे। जो थॉमस मैकाले थे वो अंग्रेजी शिक्षा का प्रोत्साहक थे। महात्मा गांधी जी थे ये अंग्रेजी शिक्षा के विरुद्ध थे। विलियम जोन्स जो था ये प्राचीन संस्कृतियों का सम्मान से जुड़ा ही है। ठीक है, तो यहाँ हम लोगों ने ये मिलान करना देख लिया। ठीक, आप चाहे तो इसकी स्क्रीनशॉट रख लें। इस सीरीज हम लोगों ने पढ़ा है, यहाँ पे इसका आंसर भी दिया गया है। हाँ ठीक है, अब यहाँ पे सही और गलत आपको बताना है। कह रहा है कि जेम्स मिल प्राच्यवादियों का घोर आलोचक था, सही है। अठारह सौ चौवन में शिक्षा संबंधी डिस्पैच में इस बात का जोर दिया गया कि भारत में उच्च शिक्षा के माध्यम अंग्रेजी होना चाहिए, सही है। महात्मा गांधी मानते थे कि साक्षरता बढ़ाना, बढ़ाना ही शिक्षा का सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य है, सही है। रविन्द्रनाथ टैगोर को लगता था कि बच्चों को सख्त अनुशासन से जी नहीं, उन्हें खुले प्रकृति वातावरण में रखना चाहिए ताकि वो रचनाशील हो सके। ठीक है, तीन सही और एक गलत है। इसका उत्तर भी इस नोट्स में आपको मिल जाएगा। नोट्स भी आप चाहें तो E-Learning With Durgesh से प्राप्त कर सकते हैं। उसके लिए आप टेलीग्राम पर भी जुड़ सकते हैं, दुर्गेश सर सर्च करके E-Learning With Durgesh सर उसे ज्वाइन कर लीजिएगा आप लोग। सभी क्लास की लिंक, नोटिफिकेशन, वीडियो आपको मिलती रहेगी। विलियम जोन्स को भारतीय इतिहास, दर्शन और कानून का अध्ययन क्यों जरूर जरूरी दिखाई देता था? अब जवाब दीजिए। वैसे इसमें उत्तर इसका है, विलियम जोन्स भारत के प्रति विशेष दृष्टिकोण रखते थे। उनका मानना था कि भारतीय सभ्यता प्राचीन काल में अपने वैभव के शिखर पर थी, परंतु बाद में उसका पतन हो गया। इसलिए भारत को समझने के लिए प्राचीन भारतीय इतिहास, दर्शन और कानून का अध्ययन जरूरी है। उनके अनुसार हिंदुओं तथा मुसलमानों के असली विचारों तथा कानूनों को इन्हीं की ही रचनाओं के द्वारा ही समझा जा सकता है। इन रचनाओं को पुनः अध्ययन से ही भारत में भावी विकास का आधार पैदा हो सकता है। तो आप लोग यहाँ तक अगर आपने पढ़ लिया है तो आप इसे स्क्रीनशॉट के तौर पर रख सकते हैं, देख सकते हैं और इस वीडियो को अपने सभी साथी मित्रों को शेयर कर सकते हैं।
अब यहाँ पर है जेम्स मिल और थॉमस मैकाले क्या सोचते थे कि भारत में यूरोपीय शिक्षा अनिवार्य है? आइए इस प्रश्न नंबर चार को देखते हैं। जी हाँ, जेम्स मिल और थॉमस मैकाले यूरोपीय शिक्षा को विश्व की सर्वश्रेष्ठ शिक्षा मानते थे। वे सोचते थे अंग्रेजी के ज्ञान से ही भारतीयों को संसार में श्रेष्ठतम साहित्य को पढ़ने का अवसर मिलेगा। साथ ही जेम्स मिल और थॉमस मैकाले का मानना था कि इससे भारतीयों को पश्चिमी विज्ञान और दर्शन के क्षेत्र में हुए विकास को जानने का भी मौका मिलेगा, जबकि यूरोपीय शिक्षा के माध्यम से भारतीयों को व्यापार और वाणिज्य विस्तार से होने वाले लाभों को समझने और देश के संसाधनों के विकास का महत्व समझने में मदद मिलेगी। यदि उन्हें यूरोपीय जीवन शैली में के अवगत कराया गया तो उनकी रुचियों, आकांक्षाओं में भी बदलाव आएगा। अब ब्रिटिश वस्तुओं की मांग पैदा होगी, क्योंकि अब यहाँ के लोग यूरोप से बनी चीज़ों को अपनाना और खरीदना भी शुरू कर देंगे। तो कहीं ना कहीं जो जेम्स मिल और थॉमस मैकाले की सोच थी कि भारत में यूरोपीय शिक्षा अनिवार्य है, उसका एक दूरदृष्टि कार्य जो था वो आपके सामने आपके पटल पर। इसके अलावा अगर आपके दिमाग में, मस्तिष्क में कोई आंसर आ रहा तो कमेंट कर सकते हैं। महात्मा गांधी बच्चों को हस्तकला क्यों सिखाना चाहते थे? आइए उसको भी हम लोग पढ़ते हैं। क्यों महात्मा गांधी बच्चों को हस्तकला सिखाना चाहते थे? महात्मा गांधी का कहना था कि पश्चिमी शिक्षा मौखिक ज्ञान के बजाय सिर्फ पढ़ने और लिखने पर ही केंद्रित है। उसमें पाठ्य पुस्तकों पर तो जोर दिया गया जाता है, परंतु जीवन के अनुभव और व्यवहारिक ज्ञान की उपेक्षा की जाती है। उनकी राय थी कि शिक्षा से व्यक्ति का दिमाग और आत्मा विकसित होनी चाहिए। केवल साक्षरता अर्थात पढ़ने और लिखने की क्षमता या पा लेना ही शिक्षा नहीं होती। उन इनके लोगों पर हाथ से काम करना पड़ता है, कलाएं सीखनी पड़ती है और ये जानना पड़ता है कि जो विभिन्न चीज़ों से किस तरह काम कर सकती हैं, उससे उसका मस्तिष्क को समझने की क्षमता दोनों विकसित होंगे। इसी कारण वो बच्चों को हस्तकलाएं सिखाना चाहते थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपकी कई परीक्षाओं में सीधे सीधे सवाल पूछा जाता है। एक आज का अंतिम सवाल है, महात्मा गांधी ऐसा क्यों सोचते थे कि अंग्रेजी शिक्षा से भारतीयों को गुलाम बना दिया? इसमें आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। नोट संबंधित कोई भी जानकारी चाहिए, E-Learning With Durgesh के ऑफिस के नंबर पर आप कॉल या व्हाट्सएप करके सभी जानकारी ले सकते हैं। जितने भी लोग इस वीडियो को हमारे साथ पढ़ और देख रहे हैं। जी हाँ, महात्मा गांधी ऐसा सोचते थे कि औपनिवेशिक शिक्षा ने भारतीयों के मस्तिष्क में हीनता का बोध पैदा कर दिया है। उसके प्रभाव में आकर यहाँ के लोग पश्चिमी सभ्यता को श्रेष्ठ समझने लगे हैं। उनका अपनी संस्कृति के प्रति गौरव भाव नष्ट हो गया है। महात्मा गांधी का कहना था कि इस शिक्षा में जहर भरा है, इसने भारतीयों को दास बना दिया है। उनके अनुसार पश्चिम से प्रभावित लोग पश्चिम से आने वाली हर वस्तु की प्रशंसा करने लगे हैं, ब्रिटिश शासन को पसंद करने लगे हैं। महात्मा गांधी के अनुसार अंग्रेजी में दी जा रही शिक्षा ने भारतीयों को अपाहिज बना दिया है और उन्हें अपने सामाजिक परिवेश से काट दिया है। उन्होंने अपनी ही जमीन पर अजनबी बना दिया है। उनके विचार में अंग्रेजी शिक्षित भारतीय अपने जनता से जुड़ने के तौर तरीके भूल चुके। ये सभी बातें भारतीयों के गुलामी के प्रतीक है। तो महात्मा गांधी के यही विचार थे। और इस प्रकार यह जो अध्याय था, देसी जनता को सभ्य बनाना, राष्ट्र को शिक्षित करना, यह एनसीईआरटी का लेसन छः था। ये ओल्ड और न्यू एनसीईआरटी को तैयार करेगा, वो आपके पास नोट्स था। ये पूरी सीरीज आपके लिए हर लेसन की तरह आपके पास आती रहेगी। आप लोग इस सेशन में, इस वीडियो में जुड़िए, अपने मित्रों को शेयर और साझा करिए, अपने सभी साथियों तक पहुंचाइएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए। वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो लाइक करिए, अपने सभी मित्रों को साझा करिए। एनसीईआरटी की पूरी सीरीज छः से लेकर बारह तक E-Learning With Durgesh के ऐप पर उपलब्ध है, वहाँ से आप इसे प्राप्त कर सकते हैं जो दोनों भाषाओं में है। और इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप करके आप पीडीएफ में भी या अन्य नोट्स भी प्राप्त कर सकते हैं। मेरे द्वारा सभी क्लासें निःशुल्क देशित में राष्ट्रित में आप सभी के लिए होती है। जब भी मुझे मौका समय मिलता है मैं आपके लिए इस क्लास इस सेशन में बना रहता हूँ और आपके लिए डेली क्लास लेकर आता रहता हूँ। ठीक है, thank you. मिलते हैं एक नए और अगले पार्ट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।